नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नील चौधरी, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, लास्ट ईयर आप सभी जानते हैं यूक्रेन और रशिया के बीच में एक वॉर हुआ, उसकी वजह से जो इंडियन स्टूडेंट इन कंट्रियों से MBBS कर रहे थे उनको स्वदेश लौटना पड़ा और ये स्टूडेंट बहुत ज़्यादा परेशान थे, खासकर फिफ्थ ईयर और सिक्स ईयर वाले स्टूडेंट। अब भी इनको डिग्री के लिए कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा चुनौतियां आ रही थी। इन्होंने केंद्र सरकार से कहा कि आप हमारा एडमिशन यहाँ के गवर्नमेंट या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में दिला दीजिएगा, लेकिन केंद्र सरकार ने और एनएमसी या फिर मेडिकल से जुड़े हुए तमाम बोर्डों ने स्पष्ट रूप से मना कर दिया। इस मुद्दे को लेकर स्टूडेंट सुप्रीम कोर्ट गए और लगभग लास्ट एक साल में लगभग 35 याचिका दायर हुई और दोस्तों उसकी कल सुनवाई हुई। तो इस वीडियो में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा कि क्या हुआ। तो स्टूडेंट ने केंद्र सरकार से कहा था कि आप हमारी डिग्री को इंडिया के मेडिकल कॉलेज से दिलवाइएगा, लेकिन केंद्र सरकार ने इस पर स्पष्ट ये कहा था कि ऐसा हो पाना इतने स्टूडेंटों के लिए मुमकिन नहीं है। आपको अगर डिग्री लेनी है तो आप जो MBBS का सिलेबस है उसका दो पार्टों में आप टेस्ट दोगे और उस टेस्ट में अगर आप पास होते हो तो आपको इंडिया से ही डिग्री दी जाएगी। साथ ही आपको डिग्री मिलने के बाद दो साल की इंटर्नशिप करनी होगी। और दोस्तों, इसमें सबसे बड़ी चुनौती ये थी कि जो पूरे सिलेबस के दो टेस्ट होंगे उनको पास करने का केवल और केवल एक चांस मिलेगा। अगर आप एक चांस में पास कर लेते हो तो आपको डिग्री मिलेगी, अगर आप नहीं कर पाते हो तो आपकी जो पहले चार या पांच साल आपने यूक्रेन पढ़ाई की है वो किसी भी काम की नहीं है। दोस्तों, अगर आप ट्वेल्थ पास करके यूक्रेन गए हुए थे और अगर आप ये टेस्ट पास नहीं कर पाते तो आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ पास ही रहेगी। दोस्तों, इस मुद्दे को लेकर स्टूडेंट जब सुप्रीम कोर्ट गए तो जस्टिस गवई साहब की बेंच से एक बड़ा फैसला आया। तो उन्होंने कहा कि इंडिया के मेडिकल कॉलेज में एडमिशन दिलाना इतना आसान नहीं है, इस विषय पर अपन टिप्पणी नहीं करेंगे, लेकिन हाँ, स्टूडेंट के लिए हम इतनी सहूलियत दे सकते हैं कि जो फुल सिलेबस का आपका दो पार्टों में दो अलग-अलग टेस्ट होंगे उसमें जो पास करने के लिए एनएमसी ने या फिर जो बोर्ड है मेडिकल उसने आपको एक चांस दिया है, उसको बढ़ाकर अपन दो चांस कर देते हैं। तो दोस्तों, आपको दो चांस के अंदर ये जो एग्जाम होंगे इनको पास करना होगा। अगर आप किसी भी कारणवश इस एग्जाम को पास नहीं कर पाए तो आपकी डिग्री इनवैलिड, आप ट्वेल्थ पास। इसके अलावा दोस्तों, ऐसे स्टूडेंट जो थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर या सेकंड ईयर में थे, अगर उनका एडमिशन गैजेट से पहले हुआ है तो वो ट्रांसफर ले सकते हैं। और दोस्तों, जिस स्टूडेंट का एडमिशन 18 नवंबर 2021 के बाद जो गैजेट आया है उनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है, आप फ्रेश एडमिशन लीजिएगा किसी भी कंट्री में जाके, क्योंकि आपका भी ज्यादा समय बर्बाद नहीं हुआ है, तो आपके पास ये विकल्प है। दोस्तों साथ ही मेरा ओपिनियन यह है कि जो ये दो चांस किए हुए हैं ये आपको अनलिमिटेड कर देने चाहिए। दोस्तों तमाम स्टूडेंट इस एग्जाम में बैठेंगे और किसी भी तरीके से कोई कंफर्म नहीं है कि सभी स्टूडेंट इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। काफी स्टूडेंट ऐसे होंगे जो नहीं कर पाएंगे। अब उनके हाथ से पैसा भी गया, समय भी गया, अब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन इस एग्जाम की इनको लिमिट नहीं रखनी चाहिए थी, कम से कम इसके उम्मीद में स्टूडेंट पढ़ता तो सही, इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए फ्यूचर में वो अटूट प्रयास करता, उसके पास एक उम्मीद रहती। लेकिन सुप्रीम कोर्ट या फिर जो भी मेडिकल बोर्ड है उसने उससे उम्मीद छीन ली है। रही बात दो साल के इंटर्नशिप की, अब देखो दो साल का इंटर्नशिप करना इतना बड़ा मुद्दा नहीं है क्योंकि आपकी कहीं ना कहीं नॉलेज बढ़ेगी, लेकिन इसका भी थोड़ा सा साइड इफेक्ट ये है, छह साल की यूक्रेन में MBBS होती है, एक साल ये फैसला आने में लग गया, दो साल की इंटर्नशिप करेगा, लगभग नौ दस साल उसके MBBS में चले जाएंगे, उसके बाद एक दो साल पीजी की तैयारी करेगा, फिर पीजी में नंबर आएगा, तो तेरह चौदह साल में एक डॉक्टर बन के निकलेगा। अब आप समझ सकते हो जो इंसान की आयु है वो लिमिटेड पैंसठ साल हो चुकी है, अगर उसमें से चौदह पंद्रह साल केवल डॉक्टर बनने के लिए देंगे तो लाइफ में करेंगे क्या। तो दो साल का इंटर्नशिप भी थोड़ा सा समय को लेके खतरनाक लग रहा है, बाकी आपकी प्रैक्टिस बढ़ेगी। तो दोस्तों जो भी हुआ इससे स्टूडेंट का पूर्ण भला नहीं हो पाया है, बस एक थोड़ी सी राहत भरी खबर मिली कि एक चांस की जगह दो चांस मिल चुके हैं। और दोस्तों मैं Kazakhstan से MBBS कर रहा हूं, फोर्थ ईयर का स्टूडेंट हूं। यहाँ की कला, संस्कृति, ज्योग्राफी, भूगोल, महंगाई को ब्लॉग के माध्यम से दिखाने की कोशिश करता हूं। अनदर यूट्यूब चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां जाके विजिट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऑथेंटिक अपडेट के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।